Friends, welcome to my channel Neema's corner और मैं हूं neema। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कुछ ऐसी बातों की जो आपको कभी किसी के साथ नहीं करनी चाहिए, चाहे तो आप अपना अच्छा इंप्रेशन बनाना चाहते हो सामने वाले पे या फिर अपने रिलेशन को अच्छा बना के रखना चाहते हो। ये बातें अगर आपके मुंह से निकल गई ना तो समझ लो आपने लड़ाई की जड़ पाल ली है। <laughs> मतलब सामने वाला आपसे अगली बारी बात नहीं करेगा अगर आपने ये सब बातें उसको बोली हैं। सबसे पहली चीज़, कभी भी किसी के लुक्स पे ज़्यादा पॉइंट आउट मत कीजिए। अच्छा दिख रहा है तो भी नहीं, अच्छा दिख रहा है अरे यार तू तो बिल्कुल स्वर्ग से उतरी हुई अप्सरा लग रही है आज, मतलब सामने वाली को ना समझ में आ रहा था तुम उसको लाइन मार रहे हो, अगली बार ना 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 कर देगी वो आपको। <laughs> दूर से ही देख के ना इधर को घूम जाएगी। तो कभी भी किसी के लुक्स पे नहीं जाना है। अगर आपको सामने वाला दिखने में ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है तो कभी भी नहीं बोलना अरे तू तो छोटी रह गई, अरे तेरे तो दांत बाहर हैं, अरे तेरे तो बाल उड़ गए। ये सब बातें नहीं करनी है, नहीं तो वो सामने वाला भी आपसे इरिटेट हो गए दूसरी गली पे निकल जाएगा, उससे बात करने वाले बहुत है, पर आप ऐसे बातें करोगे तो आपसे बात करने वाला कोई नहीं बचेगा। तो कभी भी किसी को अगर आप अच्छा इंप्रेशन देना चाहते हो या फिर चाहते हो कि आपका रिलेशन अच्छे से बना रहे तो ये सब बातें मत करना। दूसरी चीज़, जैसे कई लोग ना, सच बताऊँ दूसरी चीज़ तो बाद में बताऊंगी, बट कई लोग मुझे भी ऐसे कर देते हैं समटाइम्स। मतलब मैं वीडियोस आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी स्किन पे कभी कोई इशू होएगा ही नहीं या हम अपने घर के काम नहीं करते। मतलब कई बारी तो कई लोग मेरे घर पे आके मैं अगर पोछा लगा रही हूँ तो बोलते अरे राम तुम पोछा लगा रहे हो, मतलब तुम्हारे पिंपल हो गया। मतलब इस तरीके से जब लोग मुझे भी करते हैं ना, मन करता है यार झाड़ू लेके ही नहीं पेल दूँ पहले। <laughs> सही में मतलब मुझे इतना अजीब सा फील होने लग जाता है कि यार ये मेरा काम है, मैं वीडियोस शूट करती हूँ, पोस्ट करती हूँ, बट it doesn't mean कि मैं अपने घर का काम नहीं करती, मैं अपने बच्चों को नहीं संभालती या मैं पोछा नहीं लगा सकती अपने घर में या मेरे को कभी पिंपल नहीं हो सकता। तो ये जो बातें मैं आपको बता रही हूँ ना, ये बिल्कुल मेरे दिल पे लगी हुई हैं, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दूसरी बात, अगर आप चाहते हो कि आपका रिलेशन किसी के साथ भी अच्छा रहे तो कभी भी उससे उसकी इनकम मत पूछिए। मुझे बहुत गुस्सा आता है जब कोई मुझसे मेरी इनकम पूछता है, neema तुम कितना कमा लेती हो यूट्यूब से। किसी को ये जानने में इंटरेस्ट नहीं होता है कि neema आपने कितनी मेहनत करी है, neema आपको कितने साल हो गए, या neema आप इससे पहले जॉब करते थे वहाँ पर आप कितना कमाते थे। नहीं, सबको ये जानना है कि आप आज की डेट में कितना कमा रहे हो। ये चीज़ मेरे साथ भी होती है और ये चीज़ आपके साथ भी होती होगी। जैसे ही कोई इनकम की बात करता है ना, मन करता है यार इसको छोड़ो, दूसरे के पास चले जाओ, किसी के दूसरे से बात कर लो, इसको तो पड़े रहना दो साइड में। <laughs> तो अगर आप किसी पे अच्छा इंप्रेशन डालना चाहते हो तो उसकी मेहनत के बारे में बात करो। अरे आपने तो चैनल पे बहुत मेहनत करी है, अरे आप तो अपनी, अपने ऑफिस में बहुत मेहनत करते होगे तभी आपको इतनी सैलरी मिलती होगी, आप इतनी अच्छी पोस्ट पे हो। पोस्ट पूछ सकते हो आप, बट कभी भी सैलरी कभी भी मत पूछो, वरना सामने वाला ना मन करता है कि बंदा ये सो जाए और मैं इसके दो घूसे मार के भाग जाऊँ <laughs> या कमरे की लाइट बंद करो और इसको डैम धूम धूम कर दो।
तो इसलिए कभी भी किसी से उसकी लुक्स पे बात मत कीजिए। ओवर तारीफ़ करोगे तो भी बंदा समझ जाएगा और इरिटेट करोगे बंदे को, उसकी बुराइयाँ निकालोगे तो भी बंदा समझ जाएगा कि ये तो बंदा ही ख़राब है। <laughs> और कभी भी सैलरी के बारे में भी बात मत करो, वरना बंदा गुस्सा हो सकता है। और ये चीज़ सिर्फ नॉर्मली नहीं है, ये अगर आपके हस्बैंड भी आपको कंफर्टेबल नहीं है ना सैलरी बताने में, तो बार बार उनको भी चूटी मत काटो कि मुझे पहले बताओ आपकी कितनी तनख्वाह है, क्योंकि आदमियों के पास भी 500 खर्चे होते हैं। नहीं बताना चाहता है तो मत बताने दो। चीज़ की अगर मैं बात करूँ इसके बारे, इसको लेके तो बहुत लोगों के झगड़े होते हैं, इसको लेके बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। वो होता है हमारी पास्ट लाइफ। शादी से पहले तुम्हारा किसके साथ चक्कर था बताओ मुझे, बताओ। मतलब शादी हो चुकी है, आज की डेट में वो बंदा तुम्हारे साथ बहुत खुश है, बट तुम्हें तो गृहस्थी में आग लगानी ही है। तुम बार बार पूछोगे उसके साथ चक्कर था ना तुम्हारा, उसके साथ चक्कर था ना तुम्हारा। <laughs> या लड़के अपनी वाइफ पे इतना शक करने लग जाते हैं, पास्ट लाइफ के बारे में पूछने लग जाते हैं। देखो, जब कोई रिलेशन आपने स्टार्ट कर दिया है तो मुझे लगता है जिस दिन से आप दोनों साथ में हो ना, उस दिन से आगे के बारे में सोचो, उस दिन से ये सोचो कि अब इसका किसी के साथ चक्कर नहीं होना चाहिए। ये आप दोनों के बीच में क्लियर होना चाहिए कि भाई पहले जो था वो था, बट अब वो रिश्ता, अगर पुराना रिश्ता भी आज की डेट में कंटिन्यू नहीं होना चाहिए और नए रिश्ते भी आज की डेट में नहीं बनने चाहिए। मेरे साथ है बहुत अच्छा है, दूसरों के साथ होगा तो मेरे साथ नहीं होगा, सीधे सीधे क्लियर होना चाहिए। बट पास्ट लाइफ के बारे में खुदेदना जो होता है ना, गड़े मुर्दे उखाड़ना वाली बात हो जाती है, और वो सब मुर्दे ना आपके रिश्ते को भी कब्र में लेके जाएंगे, सीधी सी बात है। तो कभी भी पुराने रिश्तों पे बात मत कीजिए, किसी की पास्ट लाइफ के बारे में बात मत कीजिए। और पास्ट लाइफ क्या है, चौथी बात अगर मैं आपको बोलूँ, किसी की पर्सनल लाइफ में भी मत घुसिए। अरे तुम्हारी शादी को 5 साल हो गए, बच्चे क्यों नहीं हो रहे तुम्हारे, मतलब ऐसी ऐसी बातें औरतें कर देती हैं ना कि फिर तो लड़कियों का मन करता है ना अभी आ जा आंटी, तो तेरे को तो मैं धो दूंगी अभी। <laughs> तो किसी की पर्सनल लाइफ में मत घुसिए। कई तरीके की प्रॉब्लम्स आज की डेट में होती हैं और होती ही हैं, मतलब को, किसी को भी नहीं शौक होता कि भाई 10 साल 20 साल हो गए शादी में बच्चे नहीं हुए, पर लोगों को बड़ा शौक होता है पूछने का कि सामने वाला अपने मुंह से बताए कि उसके बच्चे क्यों नहीं हो रहे या फिर उसका उसके हस्बैंड का डिवोर्स क्यों हो गया। कभी भी इस तरीके की बातें किसी से मत कीजिए। देखिए, किसी को आप खुश नहीं कर सकते हो, मैं किसी को खुश नहीं कर सकती हूँ, बट इस तरीके की बातें पूछ पूछ के हम उन्हें दुखी कर देते हैं, तो दुखी मत कीजिए किसी को। और सबसे ज़रूरी चीज़ जो मुझे लगता है हमें अपने व्यवहार में लानी चाहिए वो है कि किसी को छोटा दिखाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। देखिए क्या है ना, हम लोग के पास ज़रा सी चवन्नी अठन्नी आ जाती है, हम लोग इतना फुदकने लग जाते हैं कि यार मेरे पास तो भैया ये सब है और तेरे पास तो कुछ भी नहीं है। <laughs> तो ये हरकतें मत कीजिए। जब आप ऐसी हरकतें करते हो ना, रिलेशनशिप ख़राब ही होते हैं। घर वालों के साथ रिलेशन ख़राब होगा, वाइफ के साथ ख़राब होगा, तू तो कमाती नहीं है, देख मैं इतना कमाता हूँ, तेरे को तो मैं ही पाल रहा हूँ। ये नहीं पता कि वो बंदी घर में कितना काम कर रही है, आपके बच्चे पाल रही है, आपके माँ बाप पाल रही है, इतना इतने प्यार से आप अपने माँ बाप नहीं रखते होगे जितने प्यार से वो आपके माँ बाप रख रही है, पर सुनने को उसको क्या मिलता है कि तू कुछ नहीं कर रही है, मैं ही कमा रहा हूँ। तो ये जो पैसों का रोब होता है ना, ये किसी के ऊपर भी, घर वालों के ऊपर क्या बाहर वालों के ऊपर भी कभी मत दिखाइए। कभी आपको अंबानी ने आके बोला है तेरे पास तो कुछ नहीं है, देख मेरे पास कितना बड़ा घर है, नहीं बोला ना, तो आप भी अपनी चवन्नी अठन्नी का रौब किसी को मत दिखाइए। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से अगर आपकी थोड़ी सी हेल्प हुई है और आपको अगर ऐसी वीडियोस पसंद आती हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ और लेकर आऊँगी। Thank you. Thanks for watching. Bye.